अब हम आगे बढ़ते हैं, चौथे चरण में पहुंचते हैं और चौथे चरण का मतदान जो है वो बीते तेरह मई को दरभंगा, Ujiarpur, समस्तीपुर, बेगूसराय और मुंगेर में जो है वो हुआ। तो सबसे पहले बात करेंगे दरभंगा और Ujiarpur की। इंद्रभूषण सर, क्या लग रहा है दरभंगा और Ujiarpur में क्या होने जा रहा है?
विपक्ष की माने तो Ujiarpur एनडीए हार चुका है।
हाँ, ये ये सही है, कई कई लोगों ने मुझे कहा।
हाँ, विपक्ष विपक्ष मतलब लगा हुआ था किसी तरह वो हार जाए।
हाँ
और जहाँ तक मेरी जानकारी है,
हाँ हाँ,
मेरी उनसे बात भी उनके समर्थकों से, वहाँ पर जो पैरामिलिट्री फोर्स है वो भी उनको जिताने में बहुत योगदान दिया है। अब हाँ, अब इसको आप समझ सकते हैं कि कैसे योगदान दिया होगा, क्या किया होगा, कैसे बूथ मैनेज किया होगा।
अच्छा, नित्यानंद राय।
और जहाँ जाके देश का गृह मंत्री बोल रहा है कि मेरा छोटा भाई है, मैं इसको ऊंचा पद दूंगा, तो जो चुनावी प्रबंधन है मुझे नहीं लगता है कि Ujiarpur से वो हारेंगे।
हम्म
दरभंगा की भी वही हालात, दरभंगा में भी एनडीए आगे है।
दरभंगा में तो मुझे भी ये लग रहा है। हाँ,
ललित ललित जी बहुत पैसा खर्चा किए, लेकिन बाद में जो जातिगत कॉम्बिनेशन है उसमें वो पिछड़ गए हैं। दरभंगा में पिछड़ गए, Ujiarpur में भी, दोनों जगह एनडीए आगे।
दोनों जगह आगे है इंद्रभूषण सर की माने तो। अब चलते हैं रवि उपाध्याय सर के पास। दरभंगा और Ujiarpur में क्या लग रहा है सर, एनडीए आगे?
हाँ, दरभंगा में भारतीय जनता पार्टी के गोपाल जी ठाकुर फिर से जीतते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। और Ujiarpur में देखिए, जो इंद्रभूषण जी बात कहे वो बात तो हर जगह होता है, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन ये बात तो समझ लीजिए कि वहाँ पर यादवों के वोट में भी डेंट लगा है, क्योंकि धमौन गांव वहाँ पर है, यादवों का सबसे बड़ा गांव है, वहाँ पर भी धमौन गांव के भी यादवों ने वोट किया है नित्यानंद राय को, यह बड़ी बात है। और कुशवाहा समाज, कुशवाहा समाज जो देखिए, जो लोग बोलता है ना कि एम वाई और के, मुसलमान यादव और के से कुशवाहा, तो वो ऐसा बात, ऐसी बात नहीं है। कुशवाहा जो है सो एनडीए का परम है, हाँ टूटा टूटा है वहाँ पे, इसलिए इसलिए वो Ujiarpur सीट भी भारतीय जनता पार्टी के नित्यानंद राय के ही पक्ष में आती हुई दिखाई पड़ रही।
तो आपके हिसाब से कौशलेंद्र जी क्या लग रहा है दरभंगा Ujiarpur?
मैं मतदान मैं मतदान के दिन उस इलाके में मौजूद था, Ujiarpur में, मैं दरभंगा भी गया था और सिवान भी गए थे हम।
हाँ, Ujiarpur में थे आप। हाँ,
तो तीनों इलाके में करीब करीब हम 40 से 45 बूथों पर हम गए थे। तो शुरू में चाहे वो बिल्कुल एक यादव का बड़ा बूथ था, मैं वहाँ गया, लेकिन हैरान करने वाली बात यह थी वहाँ कि उस बूथ पर जो अति पिछड़ी जाति के लोग थे, बड़े खुले ढंग से अपनी बात रख रहे थे और उन्होंने साफ कहा कि मैं, मतलब जैसे ही देश की विकास, राष्ट्र की बात आए तो आप समझ लीजिए कि वोट उनका कहाँ जा रहा है। तो एम वाई समीकरण और के जैसा बताया, धमौन गांव है वहाँ, वहाँ भी आप लोग जो थे कुछ अलग तरह की बात कर रहे थे। फिर उससे आगे भी हम गए थे, शाहपुर पटोरी गए थे, वहाँ भी कुछ यादव जाति के जो लोग थे वो कह रहे थे कि नहीं देखिए ये रोड सड़क जो फोर लेन बन रहा है ये सब लोग आए हैं, तो ये मतलब ये अलग मसला था, है ना। तो वहाँ चीज़ें निकलती दिखाई दे रही हैं। और दरभंगा में गोपाल जी ठाकुर, ललित यादव की जो अपनी छवि रही, हालांकि उन्होंने काफ़ी मैनेज मैनेज करके उन्होंने चुनाव लड़ा और उन्होंने अपनी बात लोगों तक रखी, वे वहाँ के स्थानीय विधायक हैं, लेकिन अंत अंत तक चीज़ें वहाँ बदली। जो मोदी का आधार वोट है, ललित यादव की छवि भी कुछ जो है वो लोगों को डरा रही थी। तो इस स्थिति में दोनों।
हम्म, कौन जीत रहा है दरभंगा Ujiarpur?
दरभंगा में गोपाल जी ठाकुर को लेकर के बड़ी नाराजगी रही थी।
हाँ हाँ बिल्कुल
आप याद करें तो वहाँ पे बड़े स्तर
ये वीडियो भी आया,
नाराजगी थी।
पर कई कई जगहों पर ऐसे वीडियो आए जहाँ पर लोगों ने सीधे सीधे उनके मुंह पर ही, लेकिन गोपाल जी ठाकुर की एक खासियत यह है कि वो विनम्रतापूर्वक अपनी आलोचना सुन लेते हैं और यही ललित यादव को लेकर के वहाँ नहीं माना जाता है।
वीडियो भी आया था।
ये हम नहीं कह रहे हैं, बल्कि वहाँ माना जाता है कि ललित यादव उतनी विनम्रता से बातों को नहीं सुनते हैं।
और ये किसी भी प्रत्याशी के लिए ये वरदान होता है कि अगर आप आलोचना सुन लें, सह लें, गाली सुन लें, तो ये प्रत्याशी के लिए वरदान है और गोपाल जी ठाकुर के लिए वरदान साबित भी हुआ।
हाँ जी। हाँ, ललित यादव ऐसा लगता है कि बोलते भी है तो गुस्सा कर रहे हो।
हाँ हाँ, उनकी भाषा शैली है ऐसी, उनकी वाक शैली ऐसी है कि उस किस्म से बोलते हैं।
भाषा ऐसा ऐसा ही है।
लेकिन आपको वहाँ के समीकरणों को थोड़ा सा देखना होगा कि जो वहाँ पर यादव और मुसलमान का समीकरण है दरभंगा में, वह इतना भी कमज़ोर नहीं है कि ललित यादव को आप उठा करके बाहर फेंक दीजिएगा। दिक्कत यह है कि कितना यादव को अपने साथ रखने में सफल हुए हैं ललित यादव, और यही वहाँ पे मुकाबले में दोनों को जो बनाए हुए हैं उसमें ललित यादव और इनके बीच में एक कह सकते हैं आप कि मुकाबला थोड़ा सा संघर्षमय दिख रहा है। और जो नाराज़गी रही है गोपाल जी ठाकुर को लेकर के या तमाम चीज़ें वहाँ पर रही है, उसमें जो समीकरण है वो कुछ समीकरण ललित यादव की पक के पक्ष में जाते दिख रहे हैं।
नहीं, फिर भी दरभंगा तो ब्राह्मण बहुल इलाका माना जाता है।
लेकिन कई वहाँ पर मौके रहे हैं जब वहाँ से मुस्लिम कैंडिडेट्स जीतते रहे, तो इसलिए ऐसी कोई बात नहीं है कि वो कोई मुस्लिम कोई ब्राह्मण बहुल इलाका रहा है और ब्राह्मण ही जीतते रहे हैं।
हाँ हाँ, अली अशरफ फातमी भी बने हैं।
तो इसलिए वहाँ पे गोपाल जी ठाकुर को आप 20 रख सकते हैं, लेकिन बस 19 ही हैं वहाँ पे ललित यादव, और काफ़ी वहाँ पे नज़दीक का मुकाबला हम देखने को वहाँ पे दरभंगा में देख सकते हैं। बात अगर Ujiarpur की करें तो Ujiarpur की सीट पर आप कह सकते हैं कि नित्यानंद राय इस बार बेहतर प्रदर्शन करते हुए दिख रहे हैं, और जहाँ 19-20 का में फाइट है दरभंगा में, तो यहाँ पे Ujiarpur में ऐसी स्थिति नहीं है, और Ujiarpur में नित्यानंद राय यहाँ पे एक बड़ी लीड के साथ आगे जीतते हुए दिख सकते हैं चार जून को।
तो चलिए तो चलिए दरभंगा और Ujiarpur पर एक मत है कि एनडीए के उम्मीदवार जो हैं वो जीत जाएंगे, भले ही कम मार्जिन से जीते। अब।